हेलो एभ्रिवन वेल्यकम बेंक टू आवर शेनल वीडियो का ठामनेल डेखा हुगा तो इस वीडियो पे हम दखेंगे कि सिवी पेश्चिंग को कैसे औक्षेन दिया जाता है एन ओक्षेन को कैसे शेट आप किया जाता है उसको इस्टेप बएस्टेप देखेंगे तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस सिनल पर नहीं हो तो प्लीज सिनल को जोरू सब्सक्रेब करें क्योंकि आपको इसी सिनल पर प्रैक्टिकल साथ सार एस ठीरू भी मिल जाएगा और यहाँ पर हम लोगों ने देख लिए Definition Purpose and Matter of Oxygen Administration और इसी साथ पर आप आसाने से देख सकते हो नसल के नर्वस से लेके Venture Marks एन Non Revitator Marks पर कितना फ्लो रेट होना साहिए और कितना पाक्सिजन दिलिवर हो सकते है यहाँ पर देख सकते हो क्लियरली पहले पार्ट को Step by Step Connect करेंगे उसके वर हम लोग पार्ट के नाम जानेंगे तो पहले Oxygen पार्ट को Unboxing करते है तो इसी Oxygen के पार्ट के साथ साथ आपको एक Simple Face Marks and Oxygen की मिल जागया यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर Simple Face Marks को भी देख सकते हो इसी एक बॉक्स के अंदर आपको Oxygen सिलिंदर के साथ कानेक करने के लिए सारे पार्ट मिल जाएंगे तो पहले हम इस पार्ट को Oxygen सिलिंदर के साथ कानेक करते हैं उसके पार्ट के नाम Step by Step जानेंगे तो चलिए कानेक करते हैं इसको कानेक करने के ताइम आपको बहुत साबदाने से कानेक करना परेगा किसी एक्सपार के दोवरा यहाँ पर ओक्सिजन पार को कानेक करने के लिए सारे रेंड्स इसी ओक्सिजन की के आंदर मिल जाएगा यहाँ पे देख सकते हो तो oxygen को open करने से पिल हम सारे पार्ट को दीरे दीरे tightly से connect करना है यहाँ पे देख सकते हो step by step oxygen के पार्ट को oxygen cylinder के सार tightly से हमने connect कर सुक है तो सलिए आभी इसी पार्ट का नाम जानते है सबसे पहले यहाँ पे है humidifier जहाँ पे पानी maximum level के उपर नहीं बरना है और अंदर आपको filter भी मिल जाएगा और यहाँ पे है फ्रूमीटर फ्रूमीटर पे किसी पैस्टन को कितना oxygen दे रहा है इसी के उपर देखाई देता है और यहाँ पे है प्रेसर गोस इसी oxygen cylinder के अंदर कितना oxygen है इसी प्रेसर गोस के उपर देखाई देता है इसको आनलोक करने के बार oxygen आनलोक किया जाता है इसी oxygen key की द्वरा यहाँ पे देख सकते हो तो oxygen को आनलोक करने से पहले हमें फीर से दुबरा सैक करना है कि सबी पार्ट्स ठीक से ताइट है की नहीं तो oxygen key को anti-clogues करके oxygen को उपरिण किया जाता है तो सल्लिये सबसे पहले इसी humidifier को उपरिण करके इसके अंदर पानी बरा जाते है तो पानी maximum level के उपर नहीं जाना साहिए आपको दियान पे रखना है और दियान रखना है आपको यहाँ पे distal water और clean water ही बरना है और यहाँ पे हमने minimum level टाक पानी बरा शुका है यहाँ पे देख सकते हो इसी पार को बोलते oxygen output और इसको हम लोग बोलते फ्रू मिटर किसी भी पैसिन को कितना oxygen दे रहे है इसी फ्रू मिटर के उपर आपको देखाई देता है अनलोक हो सुका है तो इसको हम लोग राउनली एक बर करना है एंड हमारा cylinder ready है oxygen देने के लिए तो किसी भी पैसिन को oxygen देने से पहले पाल्स ओक्सिजिएन से शेक करके उसी के एकोडिंग डॉक्तर एडबैस के साथ oxygen देना है हमारा normal oxygen level है 95-100% आगर oxygen लेबल minimum pulse shaking time period है with pulse oximeter at least 60 seconds अगर pulse constantly flexuating करे तो उसी भी ज़्यादा शेक करना पड़ता है तो हमारा pulse shaking complete हो गया pulse पे कितना oxygen level है और कितना saturation आया उसी के according डॉक्तर एडबैस के साथ oxygen देना पड़ता है इसी पार्ट पे हम 2 matter of oxygen administration देखेंगे एक है नासल केनला और एक है simple facts marks इसके सेगेंड पार पे हम देखेंगे non-rebreator marks और benchry marks से कैसे oxygen दिया जाता है अगर आपने आभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज ज़रूर वीडियो को लाइक करे और हमें support करे और अगर आप इस channel पे नहीं हो तो channel को ज़रू subscribe करे तो चलिए सबसे पहले नासल केनला से कैसे oxygen दिया जाता है देखते है नासल केनला पे नॉस्त्रेल पे लगाने के लिए आपको दू सौप प्रॉंक्स दिखाए देगा यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ पे connector है जो oxygen cylinder के सरकाने किया जाता है एन इसका पार्ट का नम यहाँ पे देख सकते हो नहीं से नसल केनला के जो प्रॉंक्स होता है उसको आप तास नहीं कर सकते एन नसल केनला से हम लोग 1,2,4 liter oxygen दिया जाता है जो beginning पार्ट पे हमने theory day दिया वहाँ पे जाके देख सकते हो तुसरल यह अभी लगा के दिखाते है सबसे पहले नसल केनला के जो connector है यहाँ पे देख सकते है उसको oxygen output के साथ tightly लगाना है ताकि leakage ना हो उसको अच्छे से tightly सेक करके लगाना है यहाँ पे देख सकते हो पाल सेक करने के बाद नसल केनला को patient के उपर देने से पहले यहाँ पे दीरी से regulator को on करना है according to doctor airbase कितना oxygen देना है उसी की हिसाब से हम लोग oxygen देना है यहाँ पे हम लोग देख सकते हो oxygen अले ते on कर दिया है तो यहाँ पे हमने 3-liter oxygen यहाँ पे on करके देखाया है आप लोगों को regulator से oxygen को setup करने के बाद नसल केनला को patient के उपर दीरी से और gently से लगाना है यहाँ पे देख सकते हो नसल केनला पे जो फ्रॉंक्स होता है उसको patient के nostril के उपर अंदर लगाना है यहाँ पे देख सकते कैसे लगाना है gently से लगाना है आपको ताकि patient कोई तकलिप ना हो नसल केनला को यूज़ करने के बाद एक्स हैप्टी जगा पे clean करके रखना है नसल केनला से कैसे oxygen दिया जाता है हमने देख लिये तो सलिया आभी हम देखते है Face Knox से किसी भी patient को कैसे oxygen दिया जाता है Face Knox से φोड से 8 लितर तक oxygen दिया जाता है तो सलिया आभी इसको unboxing करके देखते है यहाँ पे Face Marks औन ट्यूप अलग से आता है तो इसको हम लोग अच्छे से कानेक करना है ताकि कोई लिकेस ना हो तो हम लोग इसको अच्छे से कानेक करते हैं यहाँ पर देख सकते हो हेड़ करश जुका है फेसमाक्स को जैनिकली से फैशन के फैस के ऊपर लगाना है एन यूज करने के बार उसको क्लीन करके एक सोरग्सर जगा पे रखना है तो फैसमाक्स से कैसे ऑक्षन दिया जाता है हमने असे से देख लिया अगर बीडियो को लेके किसी की को कुछ जगा पर दाउठ ही तो जोरूर और कॉमेंगे हमारे तीम जोरूर रीप्ले देंगे आगー आपने वीडियो वीडियो को आपी टेक लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप इस जिलान पर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें आज को वीडियो यहीं तक है